नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Chandni, welcome to health tips. दही, ठंडा और स्वादिष्ट दही किसे पसंद नहीं है? दही किसी भी चीज के साथ खाइए, उसका स्वाद बढ़ता ही है। दही ना ही सिर्फ भोजन का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि उसे पौष्टिक भी बनाता है। इसलिए सभी आहार विशेषज्ञ अपनी सूची में इसे अवश्य शामिल करते हैं। कुछ लोग दही को छी कहते हैं। अक्सर ये कहा जाता है कि खाने के लास्ट में थोड़ा दही डालकर खाओ तो वो एहसास ही अलग होता है। खैर, हर किसी की अपनी अपनी फीलिंग होती है, सबका अपना टेस्ट यानी स्वाद होता है। लेकिन आपको पता है कि दही खाने से कितना मानसिक फायदे होते हैं, लेकिन कैसे खाना चाहिए, कब खाना चाहिए और किस वक्त खाना चाहिए और दही में क्या मिलाना चाहिए, आइए ये सब देखते हैं। देखें इस वीडियो में। आप खाने में कितना भी करी डालो, अंत में दही डाले बिना उस खाने का स्वाद नहीं आता है। ऐसा लगता है कि खाने में कुछ ना कुछ छूट गया है, तृप्ति का कोई एहसास नहीं है। दही को हम किसी भी रूप में लेते ही है। दही के साथ अन्य चीजों ली जाती है। दही को भोजन के रूप में लेने से हम अच्छा स्वस्थ पा सकते हैं। चावल के साथ हम दही लेते हैं। इसके अलावा कुछ लोग दही में चीनी और नमक मिलाकर सीधे ले लेते हैं, लेकिन विशेषज्ञों का कहना है कि दही में गुड़ मिलाकर खाने से हमें ऐसा ही सेवन करने से ज्यादा फायदा मिल सकता है। दही और गुड़ का एक साथ सेवन करने से शरीर को पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम मिलता है, दांत और हड्डियां मजबूत होती है, शरीर में रक्त संचार बेहतर होता है, हृदय संबंधी समस्याओं से बचाता है। इसके अलावा दही और गुड़ का एक साथ सेवन करने से पाचन तंत्र बेहतर होता है, गैस, कब्ज, एसिडिटी और पेट फूलने जैसे समस्याओं दूर रहती है। इसके अलावा दही और गुड़ का एक साथ सेवन करने से पेट दर्द की समस्या कम हो जाती है। एनीमिया से पीड़ित लोग दही और गुड़ का एक साथ सेवन करके एनीमिया का समस्या को कम कर सकते हैं। ये दोनों वजन कम करने में भी हमारी मदद करते हैं। दही और गुड़ का एक साथ सेवन करने से आपको जल्द भूख नहीं लगेगा। इससे हमारा ध्यान अन्य खाद्य पदार्थों से हट जाता है। साथ ही दही और गुड़ का एक साथ सेवन करने से शरीर को जरूरी पोषक तत्व के साथ साथ ऊर्जा भी मिलती है। शरीर ताकतवर बनता है। सुस्ती, कमजोरी और परेशानियां कम हो जाएंगी। जिन्हें दही और गुड़ एक साथ लेना है, उन्हें दोपहर के भोजन के बाद इसका सेवन करनी चाहिए। रात के समय ना ले। इसे रात में लेने से सांस संबंधी समस्याएं होने की संभावना रहती है। विशेषज्ञों का कहना है कि इसे दिन में एक बार लेने से कई फायदे होते हैं। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ।